तो और भाई लोग क्या हाल है यार, जैसा कि आपको सबको पता है कि जो यूपीटीयू का b pharma का एंट्रेंस एग्ज़ाम होने वाला था 20 तारीख को, वो 20 तारीख को होगा। तो अभी आपको मैं इस वीडियो में कुछ important topics के बारे में बताने वाला हूँ कि जिन्हें आप करके जा सकते हो, और कुछ टॉपिक्स के ऐसी चीज़ों के बारे में बात करूँगा जिनको छोड़कर आप रिस्क ले सकते हो, मतलब अभी उसको छोड़ सकते हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक अगर आप देखोगे तो ज़रूर बिल्कुल आपको कोई ना कोई हेल्प मिलेगी एंट्रेंस एग्ज़ाम से रिलेटेड कि कैसे प्रिपरेशन पंद्रह दिन के अंदर करके जाओ। अगर आपने अभी साल भर कुछ ना कुछ पढ़ा है या इलेवन ट्वेल्थ की बुक्स ध्यान से पढ़ी है तो आपको इस समय रिवीजन करने का टाइम है। नई चीज़ें बिल्कुल ना पढ़ें जो आपको मतलब अभी समझनी पड़ेंगी, आपके लिए नहीं होंगी, जो अभी तक आपने बिल्कुल भी मतलब पढ़ा तो होगा बट आपको उसके कॉन्सेप्ट के बारे में नहीं पता है। और वही चीज़ें पढ़ें जिसके बारे में आपको पता है, आप पढ़ने से एक आधे घंटे में तुरंत उसको समझ जाओगे। तो किसी चीज़ पर ज़्यादा टाइम ना दें आप, अभी सिर्फ रिवीजन पे टाइम दें। जो चीज़ आपको आती है उसको और अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि पढ़ी हुई चीज़ों के क्वेश्चन आपके गलत ना हो, और जो नहीं पढ़ा है वो गलत हो चाहे ना हो, उससे तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि आपने जो पढ़ा ही नहीं है फिर वो गलत हो चाहिए, उससे उससे आपसे कोई नहीं मतलब होना चाहिए। बट आपको फ़र्क उससे पड़ना चाहिए जो आपने पढ़ा है फिर भी वो गलत हो जा रहे हैं, तो वो ऐसी गलती आप ना करें, जो आपने अभी तक पढ़ा है उसको ढंग से पढ़ लें। तो बात कर लेते हैं बायो में। बायो में आपको इलेवन ट्वेल्थ की बुक अगर अच्छे से पढ़ी है तो आप बिल्कुल 80 परसेंट क्वेश्चन कर जाओगे, क्योंकि यूपीटीयू का जो पेपर होता है वो एकदम बेसिक सा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आते हैं, एकदम आसान से इजी से आते हैं एकदम। अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ की बुक पढ़ी है या अगर आप रिवीजन कर सकते हो एक हफ्ते के अंदर या दस दिन के अंदर दोनों बुक्स रिवीजन कर सकते हो अच्छे से, तो आप कर लोगे तो आपको बिल्कुल भी फ़ायदा, बहुत अच्छी तरीके से फ़ायदा मिलेगा। एट्टी परसेंट से ऊपर क्वेश्चन आप कर जाओगे। बात करते हैं केमिस्ट्री में, तो आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री और फिजिकल के एक दो chapter, chemical kinetics, equilibrium, coordination and its compound, इन सब चैप्टर से मिलाकर आपका एट नाइन्टी परसेंट पेपर के क्वेश्चन इन्हीं से आते हैं। अगर आप ये कर लेते हो तो केमिस्ट्री में भी आप अच्छा स्कोर। बात करते हैं कि फिजिक्स में आपको क्या पढ़ना चाहिए, तो फिजिक्स में आप वही चीज़ें पढ़ो जो अभी तक आपने पढ़ी है, आपको अच्छे से आती है। नई चीज़ पढ़ने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अगर आप फिजिक्स में भी जो चीज़ का रिवीजन कर सकते हो अच्छे से, और सिर्फ वही चीज़ करो, जो चीज़ आती है उसको और अच्छे से जान लो, और कुछ नया अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी किसी को भी अगर पीडीएफ चाहिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के, तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है या दे दूंगा, और कमेंट में पिन कर दूंगा इंस्टाग्राम की लिंक। तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे आकर मैसेज कर सकते हो, तो वहाँ पर आपको मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा तीनों सेट्स के। अगर इस वीडियो से आपको बिल्कुल भी हेल्प मिली है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो।